दिवाली के बाद बचे हुए दिये का क्या करें? कूडे में फेंक देना है महापाप। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों। दिवाली के दिन घर में रौश्नी करने के लिए, मा लक्ष्मी को प्रसन करने के लिए सभी के घरों में मिट्टी के दीपक जरूर जलाए गए होंगे। सिर्फ दिवाली ही क्यों? आप जब भी किसी भगवान की पूजा अर्चना करते हैं तो दीपक तो जलाते ही हैं। कार्तिक का महीना चल रहा है तो आप तुलसी जी के पास भी मिट्टी के दीपक जला कर जरूर रखते होंगे। लेकिन सोच कर बताईए कि कहीं आप दिवाली के दिन तुलसी जी के नीचे या किसी भी पूजा पाठ में जलाए गए दीपक की बत्ती का अनादर तो नहीं करते। आपको क्या करना चाहिए? ये सारी जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों! शिव पुरान टीवी पर आप सभी का स्वागत है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्षन में हर हर महादेव जरूर लिख दीजिएगा। गुरू जी कहते हैं कि सभी लोग अकसर भगवान के सामने दीपक तो बड़ी श्रद्धा और विश्वास के साथ जलाते हैं अपनी मनोकामना की पूर्ती करने के लिए, लेकिन जली हुई बाती को यहां वहां फेंक देते हैं, वहीं कुछ लोग किसी नदी में फेंकते हैं तो ये आपके लिए शुभ फल देने वाला नहीं माना जाएगा, इसलिए आपका ये जानना बेहत जरूरी है कि आपको दीपक की बची हुई बत्ती का क्या करना चाहिए, आपके घर में जब रोज पूजा पाठ होता है तो रोज दोनों समय दीपक भी जलाया जाता है, ऐ उसके साथ आप धूप बत्ती के बचे हुए टुकड़े अगर बत्ती की डांडियां भी रख दें, रखने के बाद उसके उपर आप थोड़ी सी धूप का चूरा डाल दें, धूप जिससे आप हवन करते हैं, साथ में लोबान या गूगल इसके उपर रख कर आप थोड़ और शुद्ध घी डाल कर इसे जला दें, इसे जलाने के बाद जब इसमें से ज्योत निकलने लगे तो आप किसी चीज से इसको बुझा दें, लेकिन ध्यान रहे, इसे आप मूह से फूँक मार कर कभी न बुझाए, जली हुई आग के बुझने के बाद इसमें से निकलने पूरे घुमाने के बाद आप इसे घर में किसी साफ जगह पे या पूजा के स्थान पे रख दें। जब तक ये धूनी जलती रहे, आप चाहे तो अपने इश्ट देव के मंत्र का जाप करें या फिर आप चाहें तो पूरे घर में घुमाने के बाद इस धूनी को तुलसी के पौधे के सामने रख दें। इस धूनी के प्रभाव से आपके पूरे घर से नेगेटिव एनरजी दूर भाग जाएगी। आपके द्वारा बोले गए मंत्र जाप से ये राक सिद्ध हो गई है। आप इसे साफ कपड़े से चान कर किसी डिब्बे में भर कर रख लें। और चाहे तो रोज सुबह पूजा करने के बाद इस विभूती को आप अपने माथे पे तिलक की तरह लगाएं। ऐसा करने से आप हमेशा स्वस्थ और सम्रिद्ध शाली बने रहेंगे। आप चाहें तो इस राक से घर के में डोर पे स्वास्थिक बना लें तो आपके घर में किसी भी तरह की बाहरी हवा का प्रवेश नहीं होने पाएगा। घर का वातावरण हमेशा शुद्ध बना रहेगा। इस चाहें तो हर 15 दिन के बाद अपने पूजा घर में इकठा करके रखी गई। बाती को इसी तरह जलाकर इसका प्रयोग करें। इससे आपकी सेहत भी सही रहेगी और भगवान भी आपसे खुश होकर आपकी सारी मनोकामना पूरी करेंगे। दरसल जब आप भगवान के सामन और आशीरवाद भी उसमें शामिल हो जाता है। ऐसे में जब आप उन बत्तियों को आप ऐसे ही फेंक देते हैं या जल में बहा देते हैं तो आपके द्वारा की गई सारी पूजा अर्चना का फल व्यर्थ चला जाता है। आपको भगवान की कृपा मिलने की बजाए उनक की नाराजगी झेल नी पड़ सकती है। क्योंकि मंत्रों से अभिमंत्रित और ईश्वर की शक्तियों से भरपूर दीपक या बाती को यूँ ही फेंक देना या पानी में बहा देना। भगवान का अनादर करने के बराबर होता है जिससे भगवान खुश होने के बजाए क्या करना चाहिए। किस तरह उसमें समाहित सारे आशीरवात को हम प्राप्त कर सकते हैं। इसे आप पूरे साल अपने घर में संभाल कर रख सकते हैं। इन दियों के ऊपर छोटी-छोटी आकरतियां बना कर आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। आप चाहे तो इन जले हुए दियों से खूबसूरत पेंटिंग भी बन सकती हैं। लेकिन अगर आप इस तरह के क्रियेटिव कामों में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं, इतनी मेहनत नहीं करना चाहते हैं। तो आप इन बचे हुए दियों को ले जाकर जल में प्रवाहित कर दें। लेकिन इन्हें इधर उधर कूड़े में या गंदी जगह पे फेंकने से आपके जीवन पर उनका बुरा प्रभाव पड़ सकता है। मा, लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती हैं। गुरु जी कहते हैं कि सभी लोग अकसर भगवान के सामने दीपक तो बड़ी श्रद्धा और विश्वास के साथ जलाते हैं अपनी मनोकामना की पूर्ती करने के लिए, लेकिन जली हुई बाती को यहां वहां फेंक देते हैं, वहीं कुछ लोग किसी नदी में फेंकते हैं तो ये आपके लिए शुभ फल देने वाला नहीं माना जाएगा, इसलिए आपका ये जानना बेहत जरूरी है कि आपको दीपक की बची हुई बत्ती का क्या करना चाहिए, आपके घर में जब रोज पूजा पाठ होता है, तो रोज दोनों समय दीपक भी जलाया जाता है, आप धूप बत्ती के बचे हुए टुकडे, अगर बत्ती की डांडियां भी रख दें, रखने के बाद उसके उपर आप थोड़ी सी धूप का चूरा डाल दें, धूप जिससे आप हवन करते हैं, साथ में लोबान या गूगल इसके उपर रखकर आप थोड़ी सी कपूर और शुद्ध घी डाल कर इसे जला दें, इसे जलाने के बाद जब इसमें से ज्योत निकलने लगे तो आप किसी चीज से इसको बुझा दें, लेकिन ध्यान रहे, इसे आप मूह से फूँक मार कर कभी न बुझाए, जली हुई आग के बुझने के बाद इसमें से निकलने जब तक इसमें से धुवान निकलता रहे, ये निकलता हुआ धुवान आपके घर के वातावरन को शुद्ध करके आपके घर में पॉजिटिव एनरजी को बढ़ाता है साथ ही घर के अंदर मक्खी मच्छर जैसी चीजों को प्रवेश करने से भी रोगता है जब तक ये धूनी जलती रहे आप चाहे तो अपने इश्ट देव के मंत्र का जाप करें या फिर आप चाहें तो पूरे घर में घुमाने के बाद इस धूनी को तुलसी के पौधे के सामने रख दें इस धूनी के प्रभाव से आपके पूरे घर से नेगेटिव एनरजी दूर भाग जाएगी आपके द्वारा बोले गए मंत्र जाप से ये राक सिद्ध हो गई है आप इसे साफ कपड़े से छान कर किसी डिब्बे में भर कर रख लें और चाहे तो रोज सुबह पूजा करने के बाद इस विभूति को आप अपने माथे पे तिलक की तरह लगाएं ऐसा करने से आप हमेशा स्वस्थ और सम्रिद्ध शाली बने रहेंगे आप चाहें तो इस राक से घर के में डोर पे स्वास्थिक बना लें तो आपके घर में किसी भी तरह की बाहरी हवा का प्रवेश नहीं होने पाएगा घर का वातावरण हमेशा शुद्ध बना रहेगा इस विभूति को आप किसी बीमार व्यक्ति के माथे पे अगर अपने इष्ट देव का नाम लेकर लगा दें तो उसे तुरंत राहत जरूर मिलेगी आपके मन में अपने इष्ट देव के प्रती श्रद्धा और विश्वास होना चाहिए आप चाहें तो हर 15 दिन के बाद अपने पूजा घर में इकठा करके रखी गई बाती को इसी तरह जलाकर इसका प्रयोग करें इससे आपकी सेहत भी सही रहेगी और भगवान भी आपसे खुश होकर आपकी सारी मनोकामना पूरी करेंगे दरसल जब आप भगवान के सामने दीपक जलाते हैं तो उस दीपक की बाती के अंदर आपके द्वारा बोले गए मंत्रों या पाठ की शक्तियां समाहित हो जाती है साथ ही उस भगवान की शक्तियां और आशीरवाद भी उसमें शामिल हो जाता है ऐसे में जब आप उन बत्तियों को आप ऐसे ही फेंक देते हैं या जल में बहा देते हैं तो आपके द्वारा की गई सारी पूजा अर्चना का फल व्यर्थ चला जाता है। आपको भगवान की कृपा मिलने की बजाए उनकी नाराजगी झेलनी पड़ सकती है। क्योंकि मंत्रों से अभिमंत्रित और ईश्वर की शक्तियों से भरपूर दीपक या बाती को यूँ ही फेंक देना या पानी में बहा देना। भगवान का अनादर करने के बराबर होता है, जिससे भगवान खुश होने के बजाए आप से नाराज हो जाते हैं और आपके घर में negativity बढ़ने लगती है। जीवन में अनेक तरह की परेशानियां और कश्ट आने लगते हैं। चलिए जान लेते हैं कि दीपक की बची हुई ब हमें बाद में क्या करना चाहिए। अब हम जान लेते हैं कि दिवाली की रात या कभी भी जलाए गए मिट्टी के दीपक का बाद में हम कैसे प्रयोग कर सकते हैं। बचे हुए मिट्टी के दीपक को हम अपने घर में किसी सजावट का सामान बनाने के रूप में इस्तेमाल जैसे हम इससे जूमर बना सकते हैं, तोरन बना सकते हैं, या फिर घर में किसी भी तरह का सजावटी सामान बना कर इसे आप पूरे साल अपने घर में संभाल कर रख सकते हैं। जैसे हुए दियों को ले जाकर जल में प्रवाहित कर दें, लेकिन इन्हें इधर उधर कूडे में या गंदी जगह पे फेंकने से आपके जीवन पर उनका बुरा प्रभाव पड़ सकता है।